प्लास्टिक बोतल से बनाए एंटीक diya holder diwali craft. Hello दोस्तों, मैं हूं नरेंद्र, दिल्ली इंडिया से। craft.pocket पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैंने एक लीटर वाली दो प्लास्टिक की बोतल ली है। मज़े की बात यह है कि इनमें से एक असली ब्रांड है और एक नकली, पर बिल्कुल असली से मिलता जुलता और नाम और कलर सब कॉपी है। ठीक इसी तरीके से क्ले या वॉल पुट्टी में भी आपको असली ब्रांड के नाम पे नकली थमा दिया जाता है, तो जागरूक आपको रहना है, सावधानी आपको बरतनी है। हाफ से थोड़ा ज़्यादा निशान लगाकर नीचे से बोतल को काट लें। ये वॉल पुट्टी है जो किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से चालीस से पैंतालीस रुपए किलो मिल जाता है। जगह के हिसाब से थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है। पैक के पीछे देखेंगे तो पाएंगे ये काफ़ी हद तक सेफ है, जो अन्य ब्रांड में नहीं मिलता। ये इको फ्रेंडली भी है। वॉल पुट्टी में केवल पानी मिलाकर बहुत ही बढ़िया और सॉफ्ट डो बना सकते हैं। ये डो केवल चार घंटे ही चलते हैं, तो ज़रूरत के हिसाब से बनाएं। डो बनाने का लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहां देखकर आप सीख सकते हैं। काम करते वक्त डो को गीले कपड़े या फिर पॉलीथीन से ढक कर रखें। वॉल पुट्टी में फेविकोल और थोड़ा सा पानी मिलाकर गाढ़ा पेस्ट तैयार करें। चिपकाने का सारा काम हम इसी से करेंगे। डो से थोड़े लंबे शीट बनाएं, ज़्यादा पतला ना बनाएं। थोड़े से प्रैक्टिस में ये आसानी से बनने लग जाते हैं। छोटा बेलन ना हो तो घर में पड़े पुराने बेलन का इस्तेमाल कर सकते हैं। बोतल पे वॉल पुट्टी का पेस्ट लगाएं और शीट को सावधानी से चिपका लें। बोतल को अंदर की तरफ से पकड़ें ताकि शेप खराब ना हो। दोनों बोतल पे शीट से मैक्सिमम कवर करें। कहीं अगर छूटता है तो रहने दें, बाद में कवर कर सकते हैं। जो अनइवन एरिया है यानी ऊंचा नीचा है, उसे पानी लगाकर हाथ से स्मूथ करें या फिर पुराने चाकू से भी स्मूथ कर सकते हैं। इन्हें अच्छी तरह ड्राई होने दें। हमारा पहला बेस लेयर ड्राई होकर हार्ड हो गया है, तो अब आप आराम से थोड़ा मोटा लेयर कर सकते हैं। जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ लेयर करते जाएंगे तो ऊपर का जो लेयर है उसकी मोटाई कम होती जाएगी, यानी इसका शेप कुछ इस तरह दिखेगा जैसे ग्लास का शेप या फिर चाय के कुल्हड़ की तरह। जॉइंट को पुरानी चाकू से स्मूथ करें, पानी लगाकर स्मूथ करें, बाद में हाथ से फिनिश करें। फाइनली इसका शेप आ गया है, तो इसे फिर से हम ड्राई होने देते हैं। ड्राई होने के बाद शेप के हाइट के बराबर कार्डबोर्ड या फिर पेपर का टुकड़ा काट लें। डो से एक तरफ पतला और एक तरफ से थोड़ा मोटा कॉइल बनाएं। इसे रिदम में मोड़ लें, जैसे कि ऊंट की गर्दन मुड़ी होती है, बिल्कुल वैसे ही। इसका हाइट कार्डबोर्ड के टुकड़े के बराबर रखें। ऐसा एक और बनाकर दोनों को ड्राई होने दें। ड्राई होने के बाद नीचे का हिस्सा जो सपाट रह गया है उसे भी डो से गोलाई देंगे।
पर उससे पहले इसे शेप पे एक बार रख कर देख ले और जो फालतू का हिस्सा है उसे काट कर अलग कर दे ताकि ये शेप पे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट हो पाए। अब डो से सपाट हिस्से को प्रॉपर गोलाई दे जैसा पहले वाला हिस्से का है और इसे फिर से ड्राई होने दे। जैसे ये ड्राई होता है तो पतले वाले भाग के ऊपर हेड का शेप बना दे और फिर से ड्राई होने दे। यह है एक्रेलिक कलर की काली शीशी। आप कोई भी इस तरह का डब्बी या फिर शीशी ले सकते हैं। डो से पतले शीट बनाकर शीशी को कवर करें। दोनों शीशी पे कवर कर इसे ड्राई होने दें। कॉइल बनाकर मनपसंद पैटर्न बना लें। मेरे क्राफ्ट में आप देखेंगे जो घर की साधारण चीज़ें होती हैं उसी का यूज़ करते हैं, जैसे कि नेल कटर, पुराना चाकू, पेन का ढक्कन इत्यादि। इन्हें बनाने के लिए एक क्ले टूल भी आता है, अगर आपके पास है तो उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों शीशी पे मनपसंद पैटर्न या यूं कहें कॉइलिंग कंप्लीट करें और ड्राई होने दें। हेड ड्राई हो गया है तो अब आप बाकी की डिटेलिंग कर सकते हैं। ये डिटेलिंग करते समय आपको कैमल के शेप या जो भी ऑब्जेक्ट बना रहे हैं उनका ध्यान रखना होगा। अगर स्केचिंग आती है तो सामने स्केच रखकर काम करें या फिर प्रिंट आउट के साथ भी काम कर सकते हैं। काम करते वक्त आपके हाथ ड्राई होने चाहिए। आइज की डिटेलिंग छोटे और पतले कॉइल बनाकर करें, पानी लगाकर स्मूथ करें। पुराने पेन के अगले वाले हिस्से से बीच वाले पोर्शन की डिटेलिंग करें, ड्राई होने दें। अब हेड वाले स्ट्रक्चर को चिपकाने के लिए थोड़ा ज़्यादा पेस्ट और डो लगाएं और सावधानी से चिपका लें। बैलेंस करने के लिए दोनों तरफ किसी वस्तु से सहारा दें और इसे कम से कम तीन घंटे के लिए ड्राई होने दें। किसी गोल बाउल के ऊपर डो से दो या ढाई इंच का गोल शेप बनाकर ड्राई होने दें। डो से मोती की तरह गोल शेप बनाकर किनारे पे चिपका लें। जो एक्रेलिक वाली बॉटल का शेप बनाया था उसके ऊपर ये वाले शेप चिपकाकर ड्राई होने दें। गर्दन वाला शेप ड्राई होकर फिक्स हो गया है तो अब आप लेग्स की डिटेलिंग कर सकते हैं। पहले नीचे वाले हिस्से को चिपका लें, ड्राई होने दें, फिर ऊपर वाले हिस्से की डिटेलिंग करें। इसके साथ ही छोटे छोटे कान बनाकर दोनों सेट पे दोनों तरफ चिपका लें। अब आप कैमल के बाकी बचे हिस्से पे डिटेलिंग कर सकते हैं। आपको जो भी पैटर्न मालूम है या फिर जो पैटर्न आप इजीली बना सकते हैं वही चुनें और दोनों सेट को अच्छे से डेकोरेट करें। डिज़ाइन या पैटर्न पहले से सोचकर रखेंगे तो आसानी से बना सकते हैं। बहुत लोग मुझसे कहते हैं इतनी मेहनत क्यों करना, मार्केट से ले सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं, पर ये क्राफ्ट आपको मार्केट में बिल्कुल नहीं मिलेगा। मार्केट वाला क्राफ्ट एक साथ हजारों सेट्स बनता है तो सभी के पास एक जैसे ही क्राफ्ट होंगे। क्राफ्ट बनाते समय आप एक हेल्दी टाइम स्पेंड करते हैं, एक, एक कंप्लीट क्राफ्ट को देखने के बाद बॉडी और माइंड दोनों को सुकून मिलता है। डिटेलिंग पूरी हो गई है और क्राफ्ट ड्राई भी हो गया है। इसे हमेशा नीचे से पकड़ें ताकि कोई भी एलिमेंट ब्रेक ना हो। अगर ज़रूरत महसूस हो तो तीन सौ बीस या इसके आसपास वाले सैंड पेपर यानी रेगमाल से फिनिश करें। ये रेगमाल हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से उपलब्ध होते हैं, सस्ते आते हैं। जो एक्रेलिक का छोटा वाला शेप है उसे आप कैमल के पीठ पे डो से चिपका सकते हैं, पर मैंने नहीं चिपकाया, इसका कारण मैं आगे बताऊंगा। आइए कलर की शुरुआत करते हैं। मैंने ब्लैक एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है ताकि इसमें एंटीक लुक आ पाए, पर आप अपनी पसंद से कोई भी कलर कॉम्बिनेशन रख सकते हैं। ब्लैक कलर का तीन कोट करें और ड्राई होने दें। जैसे ही ब्लैक कलर ड्राई होता है तो कोई भी मेटालिक कलर को स्पॉन्ज या फिर रुई पे लगाकर क्राफ्ट की डिटेलिंग निकाल लें। एक्रेलिक कलर के अलावा आप चाहें तो पोस्टर कलर या फिर ऑयल पेंट का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ प्रयोग किए गए सभी कलर्स के नाम और नंबर डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहाँ देखकर आप सेम कलर कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। ये कट मिरर जो स्टेशनरी की दुकान पे आसानी से मिल जाता है, इस तरह के छोटे-छोटे पाउच में पाँच रुपए का भी मिलता है। इन्हें फेविकोल से जहाँ ज़रूरत हो वहाँ चिपका लें। तो दोस्तों, प्लास्टिक बोतल से बना diya holder दिवाली क्राफ्ट बिल्कुल तैयार है। इस पे कैंडल रखें या कोई आर्टिफिशियल प्लांट रख सकते हैं या फिर ऐसे ही home decor के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। हर त्योहार पे अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह के ढेरों दिवाली क्राफ्ट चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी दबा दें ताकि हर नया क्राफ्ट आप सबसे पहले देख पाएँ। खुश रहें, सुरक्षित रहें, क्राफ्ट करते रहें। आप देख रहे थे मेरा चैनल craft pocket.